पहले नरेंद्र मोदी, फिर Nitish कुमार और उसके बाद लालू यादव ने अपनी प्रतिज्ञा आखिर तोड़ ही डाली और अब उस लिस्ट में samrat choudhary का नाम भी जुड़ने जा रहा है। देखिए, सियासत में यह प्रतिज्ञा टूटने का राजनीतिक काल है। बिहार बीजेपी अध्यक्ष samrat choudhary ने Nitish कुमार को हटाने के लिए जो पगड़ी पहनी थी, अब उसे उतारने का फैसला किया है। जी हां, चौधरी का कहना है कि अब जब महागठबंधन सरकार राज्य में नहीं है, जिसके खिलाफ उन्होंने यह प्रण लिया था और एनडीए की सरकार बन ही गई है, तो वह अपनी पगड़ी उतार देंगे। इसके लिए samrat choudhary यूपी के Ayodhya जाएंगे, जहां रामलला के दर्शन करेंगे और फिर अपनी प्रतिज्ञा को तोड़ देंगे। देखिए, यह प्रतिज्ञा टूटने का राजनीतिक काल है। उस समय का पटाक्षेप हो चुका है जब प्रतिज्ञा पूरी करने के लिए जान तक कुर्बान कर दी जाती थी। अब महाराणा प्रताप वाला समय नहीं है, जिन्होंने सत्ता सुख छोड़कर घास की रोटी खाकर मुगलों के विरुद्ध जंग जारी रखी थी। अब तो प्रतिज्ञा टूटने के लिए ही ली जाती है। भीष्म प्रतिज्ञा करने का अब वो समय कहां रहा। लाभ हानि के चक्कर में बड़े बड़ों ने प्रतिज्ञा को दरकिनार कर दिया है और यह अलग बात है कि अब एक और प्रतिज्ञा टूटने जा रहा है। जी हां, वह एक खास समय था जब बिहार में बीजेपी अकेले दम पर Nitish के नेतृत्व में चल रही महागठबंधन सरकार को परास्त करने के लिए व्यूह रचना तैयार कर रही थी। उस खास समय में samrat choudhary ने सर पर पगड़ी बांधी और ऐलान कर दिया कि वह इस पगड़ी को तब खोलेंगे जब Nitish कुमार को मुख्यमंत्री पद की कुर्सी से हटा देंगे। यह संकल्प samrat choudhary ने तब भी दोहराया जब बिहार विधान परिषद की कार्यवाही के दौरान Nitish कुमार ने samrat choudhary के सिर पर बंधी पगड़ी को लेकर सवाल पूछा, तब samrat choudhary ने जवाब दिया था, आपको मुख्यमंत्री पद से हटाने के बाद मैं यह पगड़ी खोल दूंगा। तो samrat choudhary अब अपनी सियासी संकल्प को तोड़ने जा रहे हैं। यह कार्य मंगलवार यानी आज Ayodhya जाकर राम की प्रतिमा के दर्शन पूजन के बाद वह मुंडन कराने के लिए पगड़ी उतारेंगे। जिस राम ने सत्ता छोड़ चौदह साल वनवास का जीवन बिताया, सम्राट करीब 21 महीने बाद अब अपने सिर से पगड़ी हटाने वाले हैं। हालांकि तर्क उनके अपने हैं कि जिस महागठबंधन की सरकार के विरुद्ध में उनका संकल्प था उसको अब पूरा कर लिया गया है, इसलिए पगड़ी उतारेंगे। मगर पगड़ी धारण करने के राजनीतिक समय को याद करें तो यह संकल्प तो पूरी भाजपा का था। अब शीर्ष नेतृत्व के बदले राजनीतिक समीकरण में Nitish ही जब प्रदेश के नेता हो गए हैं तो फिर इस संकल्प के टूटने में samrat choudhary कहां आते हैं? वो तो सिर्फ भाजपा के केंद्र नेतृत्व के निर्णय का एक हिस्सा है।
यह तब भी थे और आज भी उसी केंद्रीय नेतृत्व के निर्णय के वाहक बने हुए हैं। लेकिन प्रतिज्ञा तोड़ने वाले samrat choudhary कोई अकेले नेता नहीं है, कई नामचीन राजनीतिज्ञों ने भी ऐसी प्रतिज्ञा तोड़ी है। चलिए जानते हैं किस किस ने कब तोड़ी प्रतिज्ञा। Nitish कुमार के लिए दरवाजा खिड़की सब बंद है। अब कह रहे हैं कि 2025 का बिहार विधानसभा चुनाव भी Nitish कुमार के नेतृत्व में ही लड़ेंगे। यह संकल्प नरेंद्र मोदी का था जिसे उन्होंने तोड़ दिया। बात करें Nitish कुमार की तो Nitish कुमार ने कभी कहा था कि मिट्टी में मिल जाएंगे, भाजपा में नहीं जाएंगे, संघ मुक्त भारत बनाएंगे और अब कहीं नहीं जाएंगे। लेकिन आज भाजपा के गोदी में Nitish कुमार बैठे हुए दिखते हैं। लालू यादव की बात करें तो लालू यादव और Nitish कुमार दो विपरीत ध्रुव की राजनीति करते रहे। जंगल राज के सहारे लालू के विरुद्ध मोर्चा खोलने वाले Nitish कुमार ने लालू यादव के साथ मिलकर सरकार चलाई। लालू यादव Nitish कुमार के पेट में बत्तीस दांत कहकर इनके साथ राजनीति नहीं करने की कसम खाए थे। मतलब स्टैंड के विरुद्ध जाकर लालू ने भी राजनीति कर डाली थी। तो यह राजनीति है, आज की राजनीति है, जहां कस्में, वादों और प्रतिज्ञा के लिए कहीं कोई जगह बचती ही नहीं है।